Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, स्वागत है आपका Prabhat Khabar डॉट कॉम के वीडियो सेक्शन में। मैं हूं सूरज ठाकुर। आईसीसी महिला T20 विश्व कप में लीग चरण के मुकाबले खत्म हो चुके हैं। कल यानी 5 मार्च से महामुकाबला शुरू होगा। कल सिडनी क्रिकेट ग्राउंड में पहले सेमीफाइनल में भारत का मुकाबला इंग्लैंड से होगा। पिछला रिकॉर्ड देखते हुए इंग्लैंड के खिलाफ मुकाबला थोड़ा चुनौतीपूर्ण लग रहा है, लेकिन लीग मुकाबलों में अजेय रही भारतीय टीम सेमीफाइनल में शानदार प्रदर्शन करेगी, इसकी प्रबल संभावना है। इस वीडियो स्टोरी में हम आपको बताने जा रहे हैं कि भारतीय टीम की वो कौन सी खिलाड़ी हैं जिनकी बदौलत भारतीय टीम सभी लीग मुकाबलों में जीत हासिल करके सेमीफाइनल तक पहुंची है। इसमें Shafali Verma, Shikha Pandey, Poonam Yadav, Radha Yadav और Jemimah रॉड्रिग्स का नाम अहम है। पहले बात Shafali Verma की करते हैं। महज 16 साल की शेफाली सलामी बल्लेबाज हैं और उन्होंने चारों मैच में भारत की जीत की नींव रखी है। लेडी सहवाग के नाम से पहचानी जाने वाली शेफाली मैदान में आते ही लंबे लंबे शॉट लगाने के लिए मशहूर हैं। इस टूर्नामेंट में शेफाली ने अब तक चार मैचों में 161 की स्ट्राइक रेट और 40 की औसत से 161 रन बनाए हैं। छक्के लगाने के मामले में शेफाली 9 छक्कों के साथ पहले नंबर पर हैं। बता दें कि शेफाली की तूफानी बल्लेबाजी का आलम यह है कि मात्र 18 मैच खेलकर महिलाओं की आईसीसी T20 रैंकिंग में वो पहले स्थान पर पहुंच गई हैं। इसमें दूसरी अहम खिलाड़ी Poonam Yadav हैं। Poonam Yadav ने भी टीम को सेमीफाइनल तक पहुंचाने में अहम योगदान दिया है। बाएं हाथ की फिरकी गेंदबाज पूनम ने चार मैचों में नौ विकेट हासिल किए हैं। वो टूर्नामेंट की सबसे सफल गेंदबाज हैं। Poonam Yadav ने पहले ही मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ चार ओवर में महज 19 रन देकर चार विकेट हासिल किए थे। बाकी मैचों में भी पूनम ने किफायती गेंदबाजी की और जरूरी मौकों पर टीम को विकेट दिलाया। सेमीफाइनल में भी Poonam Yadav कप्तान हरमनप्रीत के लिए तुरुप का इक्का साबित होंगी। टीम में ऑलराउंडर की हैसियत से खेल रही Shikha Pandey ने भी लीग मैचों में शानदार प्रदर्शन किया है। Shikha Pandey ने चार मैचों में अब तक सात विकेट हासिल किए हैं। झूलन गोस्वामी के इस फॉर्मेट को छोड़ने के बाद Shikha Pandey ने सारी जिम्मेदारी अपने कंधों पर ली है। शिखा का सबसे शानदार प्रदर्शन न्यूजीलैंड के खिलाफ था। उन्होंने इस मैच में तीन बल्लेबाजों को आउट किया था। इस टूर्नामेंट में गेंदबाजों की सूची में Shikha Pandey पांचवें नंबर पर हैं। Radha Yadav ने आखिरी दो लीग मैच खेले थे और पांच विकेट हासिल किए। मुंबई के स्लम से अपना सफर शुरू करने वाली Radha Yadav ने श्रीलंका के खिलाफ चार ओवर में महज 19 रन देकर चार बल्लेबाजों को आउट किया था। Radha Yadav की किफायती गेंदबाजी भारतीय टीम के बहुत काम आने वाली है। सेमीफाइनल में Radha Yadav का प्रदर्शन नतीजे को प्रभावित करेगा। Jemimah रॉड्रिग्ज भारतीय टीम की संकट मोचक हैं, ये कहना गलत नहीं होगा। मध्य क्रम की बल्लेबाज Jemimah ने टीम की जरूरतों के मुताबिक उपयोगी पारियां खेली हैं। लीग चरण में बांग्लादेश के खिलाफ मुश्किल परिस्थितियों में खेली गई 34 रनों की पारी इस टूर्नामेंट में उनकी सबसे खास पारी थी।
टीम को सेमीफाइनल में Jemimah से ऐसे ही प्रदर्शन की उम्मीद होगी। उन्होंने चार मैचों में अब तक पचासी रन बनाए हैं। टीम की परेशानी हालांकि कप्तान हरमनप्रीत कौर और खब्बू बल्लेबाज स्मृति मंधाना का खराब फॉर्म है, लेकिन पूरी उम्मीद है कि सेमीफाइनल जैसे बड़े मुकाबले में दोनों शानदार प्रदर्शन करेंगी।
Prabhat Khabar डॉट कॉम, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।